हाय फ्रेंड्स, मैं अमित जैन IT गुरुजी में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ Windows 10 में hanging problem का solution कैसे होगा। अगर आपके पास Windows 10 वाला laptop है तो आपने कभी न कभी आपके सिस्टम में hanging problem जरूर देखी होगी। जैसे माई कंप्यूटर ओपन करते हैं तो वो धीरे धीरे ओपन होता है, गूगल क्रोम ओपन करते हैं तो वो धीरे धीरे ओपन होता है, ऐसे कई एप्लीकेशंस ओपन करते हैं तो वो बहुत स्लो ओपन होती है। तो ये problem आम बात है, लेकिन इसका solution आपने कई वीडियो भी देखे होंगे यूट्यूब पे। मैं आज आपको पांच ट्रिक बताने वाला हूं। अगर आप उन ट्रिक्स को अपना लोगे तो हो सकता है कि आपकी problem का solution हो जाए। अगर फिर भी solution नहीं होता है तो फिर हार्डवेयर की problem है। तो सबसे पहले आप उन ट्रिक्स को यूज में लो, फिर उसके बाद डिसाइड करना कि आपकी problem का solution होता है कि नहीं होता। नहीं होता है तो फिर आपको सिस्टम अपग्रेड कराने की जरूरत। तो मैं आज आपको फाइव ट्रिक्स बताने वाला हूँ, तो चलते हैं दोस्तों। सबसे पहली ट्रिक है दोस्तों स्टार्टअप प्रोग्राम डिसेबल करना। अब उनको डिसेबल कैसे करेंगे, तो आप यहाँ पे टास्क बार पे राइट क्लिक करेंगे, इसमें आता है टास्क मैनेजर, इस पे क्लिक करेंगे। इसमें आपको स्टार्टअप का ऑप्शन मिलेगा, ये वाला, इस पे क्लिक करेंगे। अभी इसके अंदर पाँच छह एप्लीकेशन ही है। हो सकता है कि आपके laptop या desktop में दस से पंद्रह या बीस एप्लीकेशन हो जो यहाँ पे दिखा रही हो, तो उनमें से आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी एप्लीकेशन रिक्वायरमेंट नहीं है। मतलब कि जब आपका सिस्टम ऑन होता है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि वो उस समय साथ के साथ रन हो। जैसे अडोब एक्रोबेट वाला है तो इसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती कि अपना सिस्टम जब बूट होता है तब उस ये रन हो। तो इस पर यहाँ पे से राइट क्लिक करेंगे और डिसेबल कर देंगे इसको। इस पर भी राइट क्लिक करेंगे, डिसेबल कर देंगे। माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव ये भी रिक्वायरमेंट नहीं होती ज़्यादातर जनरली, इसको भी डिसेबल कर देंगे। स्काइप ये डिसेबल है। ऑडियो मैनेजर ये आप इनेबल रख सकते हो। ऐसे दोस्तों स्टार्टअप का मतलब होता है कि जैसे आपका सिस्टम बूट होता है, बूट होने के साथ साथ जो प्रोग्राम रन होते हैं वो प्रोग्राम इस लिस्ट में दिखाई देते हैं, और उन प्रोग्रामों को अपन अगर अगर उन प्रोग्रामों की रिक्वायरमेंट नहीं है तो उनको आप यहाँ से डिसेबल कर सकते हो। एक्रोबेट रीडर ऐसे ओपन होगा, चलेगा, लेकिन अगर यहाँ से डिसेबल कर देंगे तो जब सिस्टम बूट होता है उस समय रन नहीं होगा, बस ओनली। तो इससे आपकी मेमोरी स्पेस बढ़ेगी, आपका सिस्टम जब बूट होगा थोड़ा fast बूट होगा। ठीक है दोस्तों, फिर यहाँ से अपन इसको क्रॉस कर देंगे। ये हो गई अपनी फर्स्ट टिप। सेकंड टिप है दोस्तों विंडोज अपडेट। इसको डिसेबल कैसे करते हैं जी मैं बताता हूँ आपको। और डिसेबल की रिक्वायरमेंट इसलिए पड़ती है क्योंकि जैसे आप नेट रन करते हो, जैसे भी आप नेट ऑन करते हो, सबसे पहले विंडोज़ अपडेट होना चालू कर देता है और आपका सिस्टम की सारी मेमोरी को वो खींच लेता है वो पूरी। आप कई जनों के तो अपना जो डेटा होता है वो मोबाइल से रन कराते हैं और वो डेटा पूरा ख़त्म हो जाता है। तो इसको आप कैसे बंद करोगे, उसके लिए दोस्तों यहाँ लिखेंगे सर्विसेज स्टार्ट मेन्यू पे और यहाँ पे क्लिक करेंगे। एक विंडो ओपन होगी, इसमें विंडोज़ अपडेट सर्च करेंगे, डब्लू दबाएंगे और विंडोज़ अपडेट यहाँ पे शो कर रहा है। इस पर राइट क्लिक करेंगे और प्रॉपर्टीज, इसके अंदर दोस्तों ये मैनुअल का ऑप्शन है, यहाँ पे डिसेबल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टॉप पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से अप्लाई कर देंगे और ओके कर देंगे, तो आपका विंडोज़ अपडेट डिसेबल हो जाएगा। लेकिन कई बार फिर भी ये विंडोज़ अपडेट अपडेट होने लग जाता है, आपको नोटिफिकेशन आने लग जाते हैं और ये अपडेट हो जाता है। दोस्तों अगर आप बोलोगे तो इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, आप नीचे कमेंट्स में कमेंट्स कर दीजिएगा तो मैं ज़रूर इसके लिए एक वीडियो लेके आऊँगा। इसकी इसको प्रॉपरली किस तरीके से विंडोज़ अपडेट को बंद करते हैं। नॉर्मल तरीका तो यही है, इससे अपडेट बंद हो जाता है, फिर भी कई बार किसी किसी में वापस से चालू हो जाता है, तो उसको किस तरीके से प्रॉपरली बंद करेंगे उसके लिए मैं वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा। तो इसके लिए आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसको फिर क्रॉस कर देंगे अपन। आपकी दो टिप हो चुकी है। थर्ड टिप है डिस्क क्लीनअप। इसके लिए अपन माई कंप्यूटर में जाएंगे, दिस pc पे, सी ड्राइव पे राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज, इसके बाद इसमें डिस्क क्लीनअप का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई देगा, इस पर क्लिक करेंगे। इसमें सब पे चेक मार्क कर देंगे अपन, ये सारे ऑप्शंस पे चेक मार्क कर देंगे और यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे और ये पूछेगा कि आपको परमानेंट डिलीट करनी है क्या फाइल है, इस पर डिलीट फाइल्स पे क्लिक करेंगे। जो आपकी टेम्परेरी फाइल्स हैं, सारी फाइल्स हैं, जो आपकी बेकार फाइल्स होती हैं वो सारी क्लीन हो जाएगी, तो आपका स्पेस भी थोड़ा बहुत फ्री हो जाएगा इससे और स्पीड भी ज़रूर बढ़ेगी आपकी इससे। फिर ओके पे क्लिक कर देंगे। इस तरीके से आपकी तीन टिप्स पूरी हो चुकी है। फोर्थ टिप है disable animation and visual graphics.
अगर आपके जो ग्राफिक्स हैं अपन उनको अगर डिग्रेड कर देते हैं तो आपकी स्पीड ज़रूर बढ़ेगी। उससे भी थोड़ा आपको विजुअलाइजेशन में ज़रूर फ़र्क पड़ेगा, देखने में फ़र्क पड़ेगा हल्का सा, लेकिन आपके laptop की या desktop की परफॉर्मेंस ज़रूर बढ़ेगी उससे। क्योंकि अगर ग्राफिक डिग्रेड होगा तो मेमोरी आपकी स्पीड में कंज्यूम होगी और आपकी स्पीड ज़रूर बढ़ेगी। तो उसको अपन डिसेबल कैसे करते हैं, उसके लिए यहाँ पे सर्च बार पे कंट्रोल पैनल लिखेंगे, कंट्रोल पैनल पे क्लिक करेंगे और इसमें सिस्टम में जाएंगे, सिस्टम पे क्लिक करेंगे। इसके अंदर ऑप्शन आता है एडवांस सिस्टम सेटिंग, इस पे क्लिक करेंगे। इसके अंदर ऑप्शन मिलेगा आपको एडवांस का, और एडवांस में सेटिंग पे क्लिक करेंगे। इसके अंदर अभी चूज हो रखा है let Windows choose what's best of my computer, जो भी कंप्यूटर के लिए बेस्ट है वो। लेकिन अपन इस पे कस्टम पे क्लिक करके और इन सबको क्लिक हटा के ओके पे क्लिक कर देंगे तो ये सारी सेटिंग्स हो जाएगी। आपका ग्राफिक्स थोड़ा डिग्रेड हो जाएगा, लेकिन आपकी स्पीड की परफॉर्मेंस में ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। इसके बाद मैं आपको लास्ट टिप और बताने वाला हूँ, और इन सबको करने के बाद सिस्टम को रीस्टार्ट जरूर कर लेना। लास्ट अपनी फिफ्थ टिप है विंडोज एक्सप्लोरर रीसेट। इसको किस तरीके से करते हैं, आपका सिस्टम बहुत ज़्यादा hang हो रहा हो तो इसके लिए यहाँ पे टास्क बार पे राइट क्लिक करेंगे और टास्क मैनेजर पे क्लिक करेंगे। इसके अंदर प्रोसेस वाला ऑप्शन पे ही रहने देना है और इसमें सर्च करना है विंडोज एक्सप्लोरर। ये रहा, इसको क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना अपन को। क्लिक करके सेलेक्ट कर लोगे आप। इसके बाद यहाँ पे नीचे रीसेट का ऑप्शन है, सॉरी रीस्टार्ट का ऑप्शन है। इस रीस्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका एक फ्लैश होगा और आपका सिस्टम fast हो जाएगा। इससे आपके सिस्टम की स्पीड जरूर बढ़ेगी। इससे आप ये पांचों ट्रिक जरूर अपनाइए और फिर भी उसके बाद भी आपका problem आती है तो आप दो तीन चीजें और बताता हूं मैं आपको। अगर आपके सी ड्राइव 70% से ज़्यादा भरी हो तो भी problem हो सकती है। इसके अलावा आपके सिस्टम में वायरस हो सकता है तो भी स्पीड स्लो हो सकती है। अगर ये सब कुछ होने के बाद भी आपकी स्पीड नहीं बढ़ती है laptop या desktop की, फिर तो आपके सिस्टम के अंदर हो सकता है मेमोरी कम हो या फिर हो सकता है कि आपकी जो हार्ड डिस्क लगी हुई है इसकी स्पीड कम हो गई हो, क्योंकि Windows 10 को स्पीड की आवश्यकता होती है थोड़ी, तो वो हार्ड डिस्क से कंप्लीट नहीं हो पाती, क्योंकि हार्ड डिस्क की जो स्पीड होती है डेटा ट्रांसफ़र की वो 40 एमबीपीएस होती है और एसएसडी की स्पीड होती है 400 एमबीपीएस से अबव होती है। तो फिर आपको अपना सिस्टम अपग्रेड ही कराना पड़ेगा। लास्ट ऑप्शन यही है, आप उसमें एसएसडी या रैम बढ़वाइए। एसएसडी बेस्ट ऑप्शन होता है, उससे आपकी स्पीड जरूर बढ़ेगी, 100% बढ़ेगी। अगर इससे solution नहीं होता है, ये सब कुछ करने के बाद भी solution नहीं होता है, फिर तो वही ऑप्शन है। इसके लिए मैंने आप, अ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जिसमें एचएसडी और एसएसडी में क्या डिफरेंस है और बेस्ट एसएसडी कौन सी है, वो दोनों लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप उन वीडियो को भी जरूर देखिएगा। अगर दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। Thank you for watching.